स्वामी मधुपरमहंस जी जिनका अद्भुत नाम लेते ही मन मधुबन बन जाता है जिनकी वाणी सुनते ही हृदय पुलकित हो उठता है ध्यान लगते ही आत्मा आलोकित हो परमात्मा के धर्शन करने लगती है ऐसे श्री सत्गुर की महिमा का वरणन कहां तक करें जो अनन्त है आज अध्यात में शक्तियों पर बात करेंगे आखिर अध्यात में शक्तियों क्या है सुनने और समझने में तीन चीजें प्रतक्ष दिख रही है तीन शक्तियां शारीरिक, मानसिक और अध्यात्मिन शारीरिक शक्ति सबकी अलग है यह समान नहीं है मानसिक शक्ति भी, बोधिक शक्ति भी इंसान के अन्भव और किरिया कलापों पर आश्रित है इसलिए मानसिक शक्ति भी समान नहीं है पर अध्यात्मिन शक्ति सब में समान है यह आत्मा सपश्चते सपश्चन्ति आत्मा सब में समान रूप से विद्यमान है हम सब देखते हैं, हम सब में भिनता शारीरिक शक्ति और मानसिक शक्ति से हैं, लेकिन जहां तक शरीर की प्रकृति है, वो भी समान है, सभी जिवों में, शरीर की प्रकृति भी समान है, मन की प्रवर्टि भी समान है, और अध्यात में शक्ति भी समान है, लेकिन, किस तरिश्टी से देखें हैं, सब के अंदर 25 प्रकृति हैं, जल, अगनी, प्रथी, वायू, आकाश, प्रथी की पांच प्रकृति हैं सब के अंदर हैं, हाड, मांस, तवचा, रोम, नाखुन, देखो सब में हैं, जल की भी पांच प्रकृति हैं सब में समान रूप से हैं, रक्त, मूत्र, बीर्ज, ठूक, पसीना, ये पांच इसकी नेचर हैं, वो सब में हैं, अग्नी की पांच प्रकृति हैं भूख, प्यास, अलिस, निद्रा, जंबाई, ये भी सब में हैं, शब्द, रूप, रस, गंध, सुपर्श, आदि, ये भी सब में हैं, वायू की प्रकृति भी सब में हैं, सुकड़ना, पसरना, बोलना, सुनना, बल लगाना, जहां तक भोतिक शरीर की प्रकृति का सवाल है वो भी हम सब में समान है अभी आप एक प्रशन करेंगे कि अभी अभी आपने बोला था कि भोतिक शक्ति सबकी अलग है और मांसिक शक्ति भी अलग है मेरा यहां भी स्क्राइब है कि भौतिक वनावड में भी डिफिरेंस नहीं है और मानसिख प्रबर्तिमें भी डिफिरेंस नहीं है क्योंकि कि सबके अंदर है ये पाश प्रक्रतियां 500 to 25 प्रक्रतियां दिखे जही शरील का नेचर है कि दूसरा कि मांसिक प्रप्रति सब में समान है हर एक में मन बुद्धी चित एंकार देखो समान है सब में मेमुरी है सब में मन है संकल्प सभी कर रहे हैं निश्चे सभी कर रहे हैं एक्टिविटी सभी कर रहे हैं इस्मिर्थी सब में तो है ना मन की वर्तियां भी सब में समान है काम क्रोध लोग मोह एंकार भी समान है हम सब में चिंतन भी है हम सब विचार कर रहे हम सब हैंसला भी कर रहे हम सब इच्छा भी कर रहे हम सब इसमर्ती भी रख रहे हम सब क्रिया भी कर रहे हम सब क्रिया भी कर रहे हम इसका मतलब है हम सब में बहुत सी चीज़ें समान रूप से सुख दुख की अन्भूती ओफेंसिव डिफेंसिव मैसर्स करिब-करिब हम में मिलते हैं इतना ही नहीं सभी जियों की एक प्रकृतिय है पहचानना बागी चीज़ें करना अगर हम थोड़ा चिंतन करें तो आत्मा का दर्शन सब में हो जाता है मैं आपके छोटा उधारन देता हूँ एक डाक्टर मेरे पास नील गाह की छोटी बशड़ी लाया मुझे का हमाराज ये मुझे हाथ में लग गई अपने परिवार से बिछड़ गई है इसको आप प्रको क्योंकि आप इससे मारेंगे नहीं हमारे याँ जीव हिंसा जीव हत्या वर्जत मैं अगा भई ये तो गलत हैं ये जंगली जानवर हैं इसको छोड़ो अपने माँ बोला नहीं जंगल में इसको भेड़िये स्यार बाकी कुत्ते ये खा जाएंगे चोटी सी हैं इसको चोट भी लग गई है ये अकेली थी मैं बड़ी मुश्किल से दो घंटे में पकड़ा हूँ आप रखो ठीक है अब वो निलगा की भशड़ी आश्रम में रही उसको अम दूद पिला रहे थे दूद पीती थी एक दिन रात में खुल गई वो चली गई जंगल में तो मैंने लोगों को डांटा मैंने का भई गेट क्यों खुला रखा अब उसकी थोड़ी पहचान भी हो गई थी लेकिन दो दिन बाद वो फिर बापिस आई हित अनहित पशुपक्षिन जाना मान व तन बुण व्यान ने दाना उसने ये समझा कि तीन चार किलो दूद मुझे जंगल में नहीं मिला हमारे यां रसी में बंधना उसे पसंद था जंगल में खुला घूमना पसंद नहीं था देखा वज़े यह उसे जंगल में सुधा भी नहीं मिली अहार भी नहीं मिला अच्छा उसको बागी जो गाईयां चारा खाती वो नहीं खाती थी वो भूसा भी नहीं खा रही थी फीड भी नहीं खा रही थी मैं समझ गया कि ये जंगल के जानवर है ये हरी चीज़ें हरी पत्ती खाते है मैंने सहतूत की पत्तियां खिलाई एक दम खा गई मैंने बागी पत्तियां खिलाई तो वो खा गई वो मुझसे हिल मिल गई बागी कोई पास में जाये वो मनजूर नहीं करती थी देखा उसने जान लिया ये मेरे हितेश है उसको बाकी टच करें वो मन्जूर नहीं करती थी मैं टच करूँ कुछ नहीं बोलती थी एक दिन मैं टोपी गर्म धूप से बचने के लिए लगा के गया तो वो पहले मुझे देखती रही उसने सोचा ये दूसरा है कोई उसका नाम मैंने नैनो रखा है मैंने का नैनो तब जान गई ये वो ही है देखा यानि वो साउंड भी पहचान रहे वो सब चीज समझ रहे है वज़े क्या है आतम देव हाजिन है उदर भी सब में तेरा जलबा समा रहा है ये धर्म बोल रहा है तुम मन वचन कर्म से किसी को भी मत बुख दो ये आत्मा कर्मान कुल नाना शरीरों को धारन करती है ये की आतम देव नाना शरीरों में घूम रहे है इसलिए है मानो किसी भी प्राणी को मत मारना अच्छा थोड़ी बड़ी हुई मैंने का अभी इसको पत्तिया इतनी कहां से खिला हूँगा जब उसको मैं फुलका खिला हूँ बाकी गाएं खा रही रोटी वो मुह उदर कर देती थी मैंने ताजा फुलका पत्तला करके उसको का खाओ अब वो फुलका खाने लग गए फिर में भूसे में थोड़ा सा आठा मिला करके उसको खिलाब उसको खाने लग गई देखो एक मॉन टिट कितने करते है गाय की दो बच्छियां उसके साथ खाती उन से वो नहीं लड़ती है बच्छडा एक है उसको भगा देती है दिखो यह भी पहचान है कि मेल है फीमेल है यह भी पहचान है बस अंतर इतना है यह तो मानों में भी मिलता है कुछ आदमी जल्दी समझते हैं कुछ नहीं समझते हैं कुछ अपनी बादशीत अच्छी तरीके से रख पाते कुछ नहीं रख पातें कुछ वइल्इंस करने वाले हैं कुछ शांत है इसी तरह को ऐसे हैं कुछ गाई यां बड़ी हमारे पास गोशाला भी ना बड़ी उखड़ हैं मारने भी पड़ती हैं कुछ शील हैं बड़ी शानत है एक हमारे आश्रम में गाये हैं किसी भी टाइम दूद लेने जाओ उस नहीं बोलती है कभी-कभी अचानक कुछ लोग आजाएं तो दूद नहीं होता है तो कहते हैं वो कहते हैं उसी भूरी गाय का लेओ वो बना नहीं करती है देखा कितनी शील है यह सब चीज़ें देखकर के यूं लगता हैं ओफिंसे मैसर्स और डिफिंसिव प्रवर्ति भीव सभी जीओं में हैं तब ही तो कहा ना या आत्मा सब में एक आत्मा रूप एक जैसा ही है आई हम देखते हैं मैं एक बात बताओंगा आपको अनूठी रगेगी वैज्ञान को ने जोटी संद्वर्सु ने कि बंगल के अग्वाग्यान के हमारे नोबल प्रस्कार भी मिला था उन्होंने यह सिद्ध किया कि पेड़ पोधे सजीव हैं मैं आपको एक अन्भो बताता हूं है हमारे अश्रम में है दो आम के पेड़ है अब देखते हैं कभी कभी इस धर्म में पेड़ों को भी मानते ह मैं सरफ इस धर्म की बात नहीं कर रहा हूं किसी भी धर्म में जो कुछ है कुछ भी गलत नहीं है हमारा एक ही आपक्ष है कि ये सभी निरंजन तक बोल रहे हैं हमारा इतना आपक्ष है आगे नहीं बोल ले एक बार मैं जब बैठा हुआ था तो एक टंकी के पास साम का पे लेकिन मैंने देखा हवा नहीं है आखरी चोड़ी के पास से ऐसे हिला मेरा ध्यान उस तरफ गया वहां से एक इंसान की तरह गर्धन निकली मुझे का हमाराज प्रणाम मैंने का कौन हो बुला मैं ये ब्रक्ष हूँ ये मैं सपने की बात नहीं बता रहा हूँ बुला मैं ये पेड हूँ हाँ मैंने बुला कहो क्या बात है बुला आश्रम में जितने भी पेड पोदे हैं सब शेवा करते हैं आपकी मैं फल नहीं दे बुला क्योंकि मुझ में रोग हैं इसलिए अगर मेरी दवा की जाए तो मैं आपकी शेवा करना चाहते हूं फिर उसने इशारा किया कि वो जो दूसरा पेड़े ये मेरा भाई है इसमें भी यही बीमारी है मैं का तो बुला दो बार हम पर छिड़काव करो एक दिस्मबर के मेहने में एक जब बोर आ जाए तब फिर मैं फल दूँगा मैं का ठीक है मैंने माली से का भाई इसको बताया नहीं मैंने ये बात क्योंकि बताने से जल्दी कोई समझेगा भी नहीं मानेगा भी नहीं मैंने का भाई ऐसा करो इसमें दवा चिड़क ना दो बार उसने का ठीक है उसमें पहले भी बोर आता था लेकिन इतनी छोटी सी अंबिया होकर के गिर जाती थी कभी उसका फल नहीं लगा उसमेर उसको फल लगा बहुत कम लगा जब मैं उस पेड के नीचे से बातरूम के लिए जाने लगा पास यह एक फल मेरे सामने गिरा मैंने उपर की तरब देखा मुझे कहा महराज यह जरूर खाना आप विश्वास करना उसने मेरे साथ कई बार बात किये मैंने लगा भई यह नहीं कि अब आप उस पेड को पूछने लगें मैंने लगा भई बात सुनो तुमने तो मुझे कहा था कि मुझे छड़काओ करो फल दूँगा तो इस बार भी तुम में एक का दूँगा फल आया क्या बात है बोला महराज एक बार छड़काओ किया गया दो बार नहीं उसने क्या बोला मुझे कि छिड़काव एक बार किया गया दो बार नहीं मैं का ठीक है उसने मुझे का ये फल जरूर खाना अब मैं का खाऊंगा उसके बाद सुना मैंने माली से बूचा इनसान की कोपड़ी ये मश्टिक बहुत डेंजर चीज़ है बच्चे निर्मल क्यों है उनका बुद्धी अभी विक्सित नहीं है इसमें चल भरा पड़ा है इसमें कपड भरी पड़ी है इसमें चाला की भरी पड़ी है एक महाप्रुष का हर्दा है अंताकरंड से काम करता है इसलिए उसमें चल नहीं होती है बालवत हो जाता है मैंने माली को बूछा भई च्षड़काओ किया बोला हाँ च्षड़काओ किया देखो चाला की से जवाब था मैंने उनका कितनी बार चिप हो गया बोला एक बार मैंने का कितनी बार बोला था बोला दो बार एक बार क्यों किया तुम नहीं कर सकते थे तो मुझे बता ना था मैं किसी और को लगा न बोला आगी गल्टी नहीं हो सुनो परसो रात को जब मैं मिडनाइट वो मुझे अपना फल खिलाने चाहिता है परसो रात को जब मैं चार बेज उट जाता हूँ चार बेज उटकर जब मैं शंका मिटा कर वापस आया उसने मेरे आगे फल गिराया लेकिन मुझे बोला कुछ नहीं आप कहेंगे ये तो गिर गया होगा नहीं ये उसके हाथ में है आज रात भी चार बजे पता है फल कैसे गिराया गजब गिराकर मेरे पैरों के पास जहां गेट हैं वहां गिराया मैंने वो फल उठा करके अलमारी में रखा मुझे अभी बोजन में वो फल दिया बला ये अलमारी में क्यो रखा मैंने का ये सुबह उस निग रहा है इतना सतर के ऐसे निग रहाता है और अगर ऐसे तलाश करोगे उसमें फल दिखाई नहीं देता है मैं क्या कहना चाहता हूँ ये आतम देव की चेतना हर एक जीव में दिखती है मैं चंदे कुधान देता हूँ आप इसे अंदाज लगाना इसलिए ये धर्म किसी भी प्राणी को कश्ट नहीं देना बोलता है मैं पटोहे में रहता हूँ घास के कुले में वो एर कंडिशन है लोग ऐसी में रहते हैं कितना हानी का रखे ऐसी अदर को नहीं पता हैомारी श्रीब की श्मार्व मत हुआ खतम कर देते हूं ऐसी किर्तिम है लेकिन जो कुशा सरकंड़ का पटोहा बनता है वो सर्दी में गरम होता है गर्मी में ठंडा होता है आटोमेटिक है तो मेरे कमरे में ऐसी नहीं है मैं कूलर का भी उज़ नहीं करता हूं बहुत रियर कभी-कभी और बारा मेने अंदर सोता हूं दिखिए सभी जीओं में कितनी चेतना है तो मेरे कमरे में चुवे भी है जब मैं अक्यला होता हूं वो नहीं भगते हैं उनको पता है यह कुछ नहीं बोल रहा है उन्होंने यह जान लिया जब कोई आदमी आता है वो फॉरण भग जाते हैं और उनके सोने की स्टैल भी निरा लिया है नवार की खटिया है मेरी बुनी हुई तो बीच में गैप होता है डबल बुनी है एक जगह उन्हों छेद कर रखा है अंदर आ जाते हैं जैसे लाइट आप करता हूं 1520 आजाते आराम करने के लिए तब आपस में वो लड़ते हैं ये मेरी जगह ये मेरी यह ख़र फ़ उचती वो जान जाते हैं ये बुरा मान रहे हैं कितने इंटलिजंट है मेरे बैग में काजु मिलक एक बर्फी होती है ये जीब टुकते नहीं है जीब खोल करके तब डब्बे को काट करके मिठाई काते है वो सोचते हैं इनका नुकसान भी नहीं करना है देखा कितने इंटिलिजेंट है कभी-कभी सांप भी आजाता है उनके शिकार के लिए मैंने देखा आपके घरों में सांप आता है आपसे लड़ने नहीं आता है अपनी भोजन की तलाश में वो पोचता है अपनी आता है